जूम इसको तेखो स्लम डॉग स्टार रुबीना अली फिर है सुर्खियों में बिटन की एक वेबसाइट का दावा है कि रुबीना की पिता ने रुबीना को एक करोड़ असी लाख में बेचने की कोशिश की लेकिन आखिर क्या है सच इस पूरी कॉंट्रुवर्सी के पीछे जानते हैं स्टोरी के जारे ये लड़ाई हो रही है पौने दो करोड़ की रुबीना के लिए ये आसू बेह रहे हैं पौने दो करोड़ की रुबीना के लिए ये पौलिस आई है पौने दो करोड़ की रुबीना के लिए जी हाँ स्टलम डॉग बिलेनर में काम करने वाली रुबीना की कीमत है पौने दो करोड़ रुपए जो तैग की है उसके अपने पिता ने इस टिंग ऑपरेशन के जरिये इस बात का खुलासा हुआ कि रुबीना के पिता रफीक कुरेशी ने उसे बेचने की कोशिश की हम आपको दिखा रहे हैं वो तस्वीर जिसमें रुबीना अपने अब्बू और अंकल के साथ दो असामियों से मिलने गई है इस मामले ने इतना तूल पकड़ लिया कि रुबीना के परिवार की आप से लड़ाई एक पब्लिक तमाशा बन गई हाता पाई हुई और मामला थाने पहुँच गया और दर्ज हो गई रुबीना के पिता रफीक के खिलाफ शिकायत जिसे रफीक एक साजिस बताते है ये पैसा ही है जिस वज़ा से हो रहा है इतना सारा तमाशा आखिर रुबीना कोई मामूली लड़की नहीं वो उस फिल्म का हिस्सा है जिसने कई अंतराष्ट्य पुरसकार जीते हैं और जाहिर है उसकी कीमत ये पैसो के लालची बखुबी समझते हैं बहीं दूसरी और रुबीना है जो मानती है कि उसके पिता निर्दोश है लेकिन अब हम आपको सुनाते हैं रुबीना की वो बाते जो अब तक आपने नहीं सुनी और जिनमें दिखाई दे रहा है रुबीना का एक अलग चहरा बोलो बोलो कोई बात है कोई बात है सब रुके हैं तंग आजाती हो सब्सक्राइब एरफूर्ट से भी आप लेगे जिसको लेना है तुना आओ इजर पर मायक रख दो अचला आज़ो यह सब्सक्राइब क्या करेंगे जी हां सी गई है रुबीना और इन्हें देख तो ऐसे ही लगता है कि रुबीना के माबाप ने इन्हें अच्छी पट्टी पढ़ा कर भेजा है अब ऐसे में आप ही तह कीजिए कि रुबीना के बेचे जाने के लजाम कितने सही है एक ऐसी कहानी जिसके बारे में डैनी बॉल तक नहीं सोचा होगा स्लम डॉब मिलेने में काम करने वाली रुबीना की जिंदगी में तरह तरह के मोड आ रहे है और अब इस पढ़ाओ पर उसके अबबु पर इलजाम लगा है उसे बेचने का स्लम से निकल कर मिलेने बनने की ये हस्रक कितनी सच है इस पर से परदा उठना तो भी बाकी है लेकिन ये पूरा वाक्या रुबीना को पुजिल स्टेशन तक तो लेही आया है क्याम मैंन अमोल ठाकुल के साथ कुनाल मंडेकर जूम मॉबल